Hello, good morning and welcome back friends. आप देख रहे हैं golden era education YouTube channel. आज के इस वीडियो में बात करेंगे 17 अप्रैल से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप ज़रूर देखिएगा। आफ्टर then आप इसकी PDF download कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में इसकी PDF मिल जाएगी। पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब प्लस जो साइड में बेल आइकन होगा नीचे, उसे भी आप प्रेस कर लीजिएगा, जिससे ही आपको आने वाली जो लेटेस्ट वीडियोज़ है इस चैनल की वो मिलती रहेगी कंटिन्यू बिना मिस हुए। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो लास्ट वीडियो की क्विज थी। देखिए कल की क्विज थी, निम्न में से किस दिन को विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया गया है? तो इसका सही आंसर था आपका 7 अप्रैल, इसका सही आंसर था। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आज की करंट अफेयर की। देखिए पहला क्वेश्चन है, हाल ही खबरों में रहे मिशन नेक्टॉन का उद्देश्य क्या है? सही आंसर है आपका जलीय जीवों का संरक्षण। देखिए जो जल के अंदर जो जीव पाए जाते हैं, जलीय जीव, उन्हीं के संरक्षण के लिए ये मिशन नेक्टॉन शुरू किया गया है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ, देखिए ये किस आधार पर ये नेक्टॉन नाम रखा गया है, तो देखिए जो नेक्टॉन है ये एक गैर लाभकारी संस्था है नेक्टॉन जो है, और इसकी स्थापना जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी है उसके द्वारा की गई थी। और हाल ही में जो सेशल्स के राष्ट्रपति हैं डेनी फोरे, सेशल्स के राष्ट्रपति कौन है? डेनी फोरे हैं, सेशल्स जो कंट्री है उसके राष्ट्रपति। ठीक है, उनके द्वारा इस मिशन को प्रमोट किया गया है, इसलिए ये रिसेंटली न्यूज़ में रहा है और इसमें सहयोग देने की अपील की है उन्होंने। ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो मिशन नेक्टॉन किससे रिलेटेड है? जलीय जीवों के संरक्षण से रिलेटेड। ठीक है, चलिए अब देखते हैं अगला अपडेट अपना। हाल ही निर्भय का सफल परीक्षण किया है, यह क्या है? तो सही आंसर होगा यह एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। ध्यान रखिएगा जो निर्भय है एक सबसोनिक क्रूज मिसाइल है। ठीक है, और अगर मैं बात करूँ तो ये एक स्वदेशी मिसाइल यानी कि ये भारतीय मिसाइल है जिसका निर्माण DRDO के द्वारा किया गया है। ठीक है, और ये अचूक निशाना लगाने में सक्षम है। ठीक है, अगर यहाँ पे देखिए मैं बात करूँ तो रिसेंटली इसका परीक्षण किया गया था DRDO के द्वारा, जो ओडिशा तट है वहीं से इसका रिसेंटली सफल परीक्षण किया गया है। ठीक है, चलिए कुछ और इसके रिलेटेड एक्स्ट्रा चीज़ें देख लेते हैं। जो ये है निर्भय, इसकी जो मारक क्षमता है वो है अप्रॉक्स 1000 किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है। ठीक है, और अगर यहाँ पे बात करें तो इसका पहला जो परीक्षण किया गया था 2013 के अंदर किया गया था। ठीक है, चलिए थोड़ा सा DRDO के बारे में मैंने जैसे कि बताया आपको, तो DRDO के बारे में हम जान लेते हैं। DRDO जिसका फुल फॉर्म होता है defence research development organisation, defence research development organisation, जो कि एक भारत का ही जो है डिफेंस एजेंसी है। और इसकी जो स्थापना की गई थी 1958 में DRDO की स्थापना हुई थी। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? नई दिल्ली के अंदर है, ठीक है। ये चीज़ आप ध्यान रख लीजिएगा। और इसके जो चेयरमैन है वर्तमान में, ये ज़रूर आप ध्यान रखिएगा, जी सतीश रेड्डी वर्तमान में इसके चेयरमैन है, ठीक है, जी सतीश रेड्डी। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। उसके बाद में बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, विदेश मंत्रालय द्वारा हिंद प्रशांत खंड की स्थापना की गई है, जिसका मकसद क्या है? देखिए जो भारतीय विदेश मंत्रालय है इसने हाल ही में हिंद प्रशांत खंड की स्थापना की है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं इंडो पैसिफिक रीजन, ठीक है। इसका मकसद क्या है? तो इसका मकसद है हिंद प्रशांत नीति को बढ़ावा देने के लिए ही ये यहाँ पे इसकी स्थापना की गई है, ठीक है। चलिए हिंद प्रशांत नीति क्या है इसके बारे में हम बात करते हैं। देखिए अगर बात करें तो 2018 के अंदर एक मतलब की वार्ता हुई थी, इसका नाम था सांग्रीला। सांग्रीला नामक की एक वार्ता हुई थी जिसमें मोदी द्वारा, जो प्रधानमंत्री मोदी जी है उनके द्वारा हिंद प्रशांत नीति प्रस्तुत की गई थी और उसी नीति को बढ़ावा देने के लिए ये यहाँ पे इंडो पैसिफिक रीजन की यहाँ पे स्थापना की गई है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ पे अगर बात करते हैं तो इसका मकसद वही है जो मतलब कि जो हमारा जो पैसिफिक रीजन है, ठीक है, इंडो पैसिफिक रीजन, उसके अंदर जो आपसी सहयोग है अन्य देशों के साथ उसको बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। महिला सुरक्षा के लिए किस दूरसंचार कंपनी ने फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन, जिसको शॉर्ट में FLO कहते हैं, के साथ मिलकर एक माई सर्किल नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? माई सर्किल नामक एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है और ये किसके द्वारा किया गया है? भारती एयरटेल के द्वारा। जो फिक्की लेडीज ऑर्गेनाइजेशन है इसके साथ मिलकर ये मोबाइल ऐप लॉन्च किया है दोनों ने, ठीक है। चलिए जैसा कि मैंने आपको बताया इसका उद्देश्य है जो महिला सुरक्षा है उसको बढ़ावा देने के लिए ही इसको लॉन्च किया है, यानी कि कोई भी महिला अगर संकट में है तो वो इस मोबाइल ऐप के थ्रू हेल्प ले सकती है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
हाल ही चर्चा में रहे प्रोजेक्ट कनम्मा किससे संबंधित है? सही आंसर होगा छात्राओं को सैनिटरी नैपकिन्स उपलब्ध कराना ही इस प्रोजेक्ट का मेन टारगेट है, ठीक है। प्रोजेक्ट कनम्मा किससे रिलेटेड है? सैनिटरी नैपकिन्स उपलब्ध कराने से, ठीक है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए, और ये जो शुरू किया गया है जो रोटरी फाउंडेशन है उसके द्वारा ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया था, ये भी आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है अपना, हाल ही पुलित्जर अवार्ड्स 2019 की घोषणा की गई है, यह निम्न में से किसे दिया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका उपयुक्त सभी को। देखिए पुलित्जर अवार्ड जो रिसेंटली इनकी घोषणा की गई है, दिए गए हैं, तो यह जो अलग अलग कैटेगरीज के लिए दिया जाता है। देखिए इसके बारे में हम जानेंगे, पहले आपको ध्यान रखना है जो उपन्यास है the our story, ये किसके द्वारा लिखा गया है? रिचर्ड पावर्स के द्वारा लिखा गया है और इसी के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है, ठीक है, पुलित्जर। अगर इतिहास की श्रेणी में बात करता हूँ तो डेविड डब्ल्यू को मिला है, इनका जो इतिहास जो साहित्य था फ्रेडरिक डगलस, इसके लिए, ठीक है। और जो कविता के लिए मिला है, कविता के क्षेत्र में वो किसे मिला है? फॉरेस्ट गैंडर को मिला है the new Negro के लिए, ठीक है। तो ये इधर आपको ध्यान रखना है, इधर जो है ये पर्सन्स के नेम है और ये इधर इनके जो है इनके द्वारा जो रचनाएं हैं उनके नाम हैं, ठीक है। तो इनको ये अवार्ड्स दिए गए हैं और भी कुछ लोगों को दिए गए हैं। ये अगर मैं बात करता हूँ, देखिए यहाँ पे पुलित्जर अवार्ड्स की, तो पुलित्जर अवार्ड जो है एक अमेरिकी पत्रकार थे और उन्हीं की याद में ये अवार्ड दिया जाता है। पत्रकारिता, संगीत और संगीत से मतलब कि ऐसे मिलाकर टोटल 21 श्रेणियों में पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। तो कुछ इम्पोर्टेंट्स मैंने यहाँ पे जो है मेंशन किए हैं और कोशिश करता हूँ कि यहाँ पे पुलित्जर अवार्ड्स के एक पर्टिकुलर वीडियो आपको मैं उपलब्ध करवा दूंगा अभी, ठीक है, आज तो मिल जाएगी आपको वीडियो, ठीक है। और अगर यहाँ पे इसकी जो पुरस्कार राशि की मैं बात करता हूँ तो $10,000 जो है पर व्यक्ति इसकी पुरस्कार राशि होती है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। और एक और ध्यान रख लीजिएगा, पत्रकारिता के क्षेत्र में जो न्यूयॉर्क टाइम्स और जो वॉल स्ट्रीट जर्नल है, इन दोनों को दिया गया है, ठीक है। पत्रकारिता के क्षेत्र में भी जो इम्पोर्टेंट है ध्यान रखना, न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉल स्ट्रीट जर्नल को दिया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट अपडेट देखते हैं अपना। हाल ही होम एक्सपो इंडिया 2019 के 8वें संस्करण का उद्घाटन कहाँ किया गया है? देखिए वैसे कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं ये एग्जाम्स के लिए, फिर भी आप ध्यान रख लीजिएगा, ग्रेटर नोएडा में इसका 8वां संस्करण शुरू हुआ है, ठीक है, इतना सा काफ़ी है बस। नेक्स्ट अपडेट देखिए अपना, किस भारतीय ने नीदरलैंड में डच इंटरनेशनल बैडमिंटन का खिताब जीत लिया है? सही आंसर होगा हर्षिल दानी। हर्षिल दानी जो कि भारतीय शटलर है, इन्हीं ने ये डच इंटरनेशनल बैडमिंटन खिताब जीता है जो हाल ही नीदरलैंड में संपन्न हुआ है, ठीक है।
चलिए अगर यहाँ मैं बात करूँ तो जो ये खिताब इन्होंने जीता है, ये जीता है जो डेनमार्क के मेडस है उन्हीं को हराकर ये खिताब इन्होंने जीता है फाइनल में, ठीक है। थोड़ा नीदरलैंड के बारे में भी जान लेते हैं, हमने बात नीदरलैंड की की है तो देखिए नीदरलैंड जो है इसकी कैपिटल है एम्स्टर्डम, ठीक है। एम्स्टर्डम इसकी कैपिटल है और जो करेंसी वो है यूरो और यूएस डॉलर, ये जो है इसकी करेंसी है यूरो और यूएस डॉलर, ठीक है। ये दोनों आप ध्यान रखिएगा। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। हाल ही संपन्न सिंगापुर ओपन 2019 के संबंध में निम्न कथनों पर विचार करें। तो देखिए यहाँ पे सिंगापुर ओपन कंप्लीट हुआ है और जो पुरुष एकल की जो विजेता है वो है केंटो मोमोता जो कि जापान है, और जो महिला एकल की जो विजेता है ये ताइपे ताई तजुइंग है जो कि चीन की है, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे सही है आपके, तो आंसर होगा उपरोक्त दोनों सही है, ठीक है। दोनों नाम ध्यान रखिएगा और ये कंट्री भी ध्यान रख लीजिएगा। केंटो मोमोता जो है ये कहाँ की है, जापान के हैं, और जो ताइपे ताई हैं ये चीन की प्लेयर है, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अपना नेक्स्ट अपडेट। भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क एसेल्स वर्ल्ड बर्ड पार्क कहाँ स्थापित किया गया है? तो सही आंसर होगा आपका मुंबई के अंदर। ये भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क है जिसके अंदर मतलब कि लगभग 500 से अधिक विदेशी पक्षी जो है इसके अंदर रखे गए हैं और लगभग 200 से ज़्यादा जो पेड़ों की प्रजातियां हैं वो अलग अलग वो इसमें लगाई गई है, ठीक है। और इसकी जो लागत राशि है लगभग 6 अरब डॉलर की लागत राशि से जो है ये देश का या भारत का पहला विदेशी पक्षी पार्क स्थापित किया गया है मुंबई के अंदर, ठीक है। चलिए अब देखते हैं अपना नेक्स्ट अपडेट। निम्न में से किसके द्वारा किसने, सॉरी यहाँ पे देखिए किसे है ये, ठीक है। निम्न में से किसे केनरा बैंक का नया CEO और MD नियुक्त किया है? तो सही आंसर होगा RA Shankar Shankar Narayan. RA Shankar Shankar Narayan को केनरा बैंक का नया MD और CEO नियुक्त किया गया है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, काफ़ी अच्छी अपडेट है। साथ ही यहाँ पे देखिए केनरा बैंक की बात कर रहे हैं तो मोस्टली यहाँ पे MD CEO important होता है, वो हमने यहाँ पे जान लिया। और इसकी जो हेडक्वार्टर है वो है बेंगलुरु के अंदर, और जो स्थापना हुई थी इसकी 1969 में इसकी केनरा बैंक की स्थापना हुई थी, ठीक है। चलिए अगला अपडेट देखते हैं अपना। किस देश में विश्व की पहली सशस्त्र उभयचर ड्रोन नौका का सफल परीक्षण किया गया है? देखिए पहली सशस्त्र उभयचर ड्रोन नौका या शिप आप जो कह सकते हो, और ये अभी रिसेंटली सफल इसका परीक्षण किया गया है चीन के द्वारा, ठीक है। उभयचर से आपको पता चल ही गया होगा, उभयचर को आप सभी जानते हैं जो जल और थल दोनों पे चल सके उभयचर होती है, ठीक है, उसका उसे कहते हैं उभयचर। तो ये यहाँ पे इसका सफल परीक्षण चीन ने किया है, ठीक है। चीन की बात की है तो जैसा कि मैंने कल ही बताया था आपको, जो कैपिटल है वो है बीजिंग, और जो यहाँ की करेंसी है रेनमिनबी इसकी करेंसी है, और शी जिनपिंग जो है अभी वर्तमान यहाँ के प्रेसिडेंट है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान रख लीजिएगा। अब बात करते हैं देखिए आज की क्विज की, इसका आंसर आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिएगा। देखिए क्वेश्चन है कि मार्च 2019 के अंत में अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी फिच द्वारा अगले वित्त वर्ष 2019-20 के लिए भारत की आर्थिक वृद्धि दर कितनी जारी की गई थी। यहाँ पे जो रेटिंग एजेंसी है फिच, उसकी हम बात कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, और उसके द्वारा जो भारत की आर्थिक वृद्धि दर बताई गई है वो कितनी बताई गई है ये आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, इसका डिस्कशन करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। So guys I hope video पसंद आएगी, लाइक शेयर जरूर कीजिएगा वीडियो को और सब्सक्राइब कर लीजिएगा आगे के अपडेट्स के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। Thank you so much for watching us, धन्यवाद।